नमस्कार दोस्तों फिर एक बार एक नई आउसदी के साथ हाजिर है आपका अपना चैनल घरेलू आउसदी घरेलू आउसदी में आपका स्वागत है हमारा मोटो बी नेचुरल बी हल्दी आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे मुहासों के जड़ सेलाज मुहासे इसके इलाज के लिए सबसे महतपूर सामगरी है निम्बू का रस गुलाब जल जाइफल आप आपको बताते हैं कि यह तीनों चीज से कैसे हम इसका दवा बनाएंगे सबसे प्रतम निम्बू के रस में बराबर गुलाब जल मिलाकर चेहरे पर लगाएं आदा घंटे बाद चेहरा ताजा जल से धोलें 10-15 दिनों के प्योग से मुहां से दूर हो जाते हैं और मुह के दाग भी अथवा केवल नीबू के छिलकों को मुह परिस्नान से पूर धीरे धीरे मलने से ध्यान दीजिए धीरे धीरे मिलने से और कुछ देर बाद गुनगने पानी में मुह धो होते रहने से भी कुछ दिनों में मुहां से आपके दूर हो जाएंगे और आपकी बेदाग कुदरती निखार तवचा आपको प्रदान होगी दूसरा इलाज है इसका जो कि जिसमें जाइफल की भी जरूरत पड़ेगी जाइफल को कच्चे गोदूद में किसी पत्थर पर घिष लें इतना कि मुह पर लेप हो जाए मतलब कि सर पृद्वम जाइफल एक मसाला होता है हर एक हर घर में उपलद होता है इसको खुब महीन पीस लें एक दम ताकि चहरे पर लगाने के लिए लेप हो जाए मुँपर लेप करने के बाद थोड़ी देर सूखने दें फिर हाथ से रगड़ कर बटन की तरह छुड़ा लें फिर गुनगुने पानी से दो कर पोँच लें दिन में दो बार यह क्रिया करने से दो तीन दिन में ही मुहासे दूर होकर मुहासों के काले दाग धबे मिट जाते हैं और चहरा निखर जाता है तो ये आपको मैंने दोनों तरीके से इसका इलाज बताया ये करने से आपको बहुत ही अच्छा लाब होगा और आप अपनी बेदाग तुचा खूबसूरत आपको प्रदान होगी सभी दोस्तों से मैं एक बार बताना चाहूँगा जो महतपूर सामगरी है वो है निम्बू का रस, गुलाब जल और जाइफल ये तीन हमारी सामगरी है लेकिन इसमें इंडिबीजूल जैसे मैंने बताया है कि इसके दो तरीके हो सकते हैं दवा इस्तिमाल करने से पहला तरीका निम्बू और गुलाब जल उसके बाद है जाइफल जिसको पीस के आपको लेप लगाना है और कुछी दिनों में आपकी बेदाग निखरती और सुन्दर तचा प्रतान होगी और सभी तरसकों से निवेदन है चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले इसी के साथ मैं सारी चीजों को अंग्रेजी मैं कहना चाहूंगा धनबाद हलो फ्रेंज वेल्यव सथी तोडे इस डिसंग अगरेल्यों सथी तोडेश अपर सिह प्यारेश प्रताइश प्रताषी जिए टीजोंग को थालिए प्रताइश प्रताइश so to get rid of this major disease that is called pimple you have to use three ingredients that is rose water lemon lemon juice and and you can also use lemon in tube you can extract juice from it and otherwise you can also use pulp in your face and third ingredient is nutmeg jacker so to get rid of this disease you have to want all these ingredient and all the required methodology how to use this disease how to apply these all ingredient in your face to get off this pimple all related methodology is mentioned in a descriptive box all the english this is my humble request to all the english listener that please go through the descriptive box and you get all the method methodology of how to use all these ingredients thank you please do some like and subscribe my in this channel gharilu asadi dhanabad thank you